Welcome to LEARNINGTUBE channel. आज MATH SET 29 होगा। इसका पहला क्वेश्चन, यदि एक संख्या के दो बट्टा चार और एक बट्टा दसवां भाग दो सौ चालीस है, यानी कोई संख्या हम लोग क्या मान लेते हैं x, इसका दो बट्टा चार भाग का एक बट्टा दसवां भाग जो है वो कितना है, दो सौ चालीस है। तो यहाँ दो से ये दो बार में कट जाएगा तो x बराबर कितना हो जाएगा, दस दूना बीस, ये इधर मल्टीप्लाई होगा तो चौबीस दूना अड़तालीस, डबल जीरो अड़तालीस सौ, यानी इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। ये रूट अंदर पंद्रह माइनस एक्स रूट फोर्टीन बराबर root eight minus root seven दिया गया है। तो इसमें x का वैल्यू निकालना है, तो x का वैल्यू निकालना रहता है तो हम क्या करते हैं, पहले इस रूट को हटा देते हैं। रूट को हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों बगल स्क्वायर कर देंगे। अगर हम दोनों बगल स्क्वायर करेंगे तो दोनों बगल स्क्वायर कर देते हैं, तो स्क्वायर करेंगे अगर दोनों बगल तो यहाँ से रूट हट जाएगा तो क्या बचेगा, पंद्रह minus x root fourteen is equal to, अगर इधर स्क्वायर करेंगे तो ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर होगा, ए माइनस बी का स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square minus two A B, दो और एक बदले में आठ और बी के बदले में रूट सात, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बचा, पंद्रह minus x root fourteen is equal to आठ सात पंद्रह हो जाएगा और माइनस दो रूट छप्पन बचेगा। आठ आठ और सात को गुना करेंगे तो दो रूट छप्पन बचेगा। तो ये दोनों बगल से पंद्रह पंद्रह कैंसिल हो जाएगा, ये पंद्रह इधर आएगा तो जीरो बन जाएगा और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। अब यहाँ क्या बचा, एक्स रूट फोर्टीन बराबर दो रूट छप्पन, तो एक्स बराबर क्या होगा, दो रूट छप्पन बाय रूट फोर्टीन। ये रूट फोर्टीन से अगर हम इसको काटेंगे छप्पन को तो रूट फोर हो जाएगा और रूट फोर का क्या निकल जाएगा, दो निकल जाएगा। दो पहले से था और इस रूट फोर का दो निकलेगा तो दो, यानी दो दो ना चार, यानी इस सवाल का जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर सी चार होगा। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। तीन सौ पच्चीस, दो सौ उनसठ, दो सौ चार, एक सौ साठ, एक सौ सत्ताईस, एक सौ पाँच। तो इस सवाल को जब भी बनाना होगा तो हम लोग क्या करते हैं, अंतर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे अंतर कितना है, छः छः पाँच ग्यारह छियासठ का, फिर यहाँ पे नौ पाँच, यहाँ पे आ जाएगा फिफ्टी फाइव का अंतर, उसके बाद यहाँ पे फोर्टी फोर का अंतर और यहाँ पे थर्टी थ्री का अंतर और यहाँ पे ट्वेंटी टू का अंतर। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, ग्यारह के मल्टीपल में अं-, अंतर घट रहा है। तो यानी छियासठ के बाद पचपन आया, ग्यारह घटा, फिर ग्यारह घटा, फिर ग्यारह घटा, फिर ग्यारह घटा, अगला बार ग्यारह घटेगा, ग्यारह घटेगा तो कितना हो जाएगा, चार और नौ चौरानवे, यानी इसका जो आंसर होगा वो ninety four option number B हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। ये समीकरण का सरलीकृत रूप क्या होगा, यानी सत्रह प्लस बारह रूट दो divide by three plus two root two. तो इसको सरलीकृत रूप निकालने के लिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इसका परिमेयकरण कर देते हैं। तो नीचे three plus two root two है तो ऊपर थ्री माइनस टू रूट से ऊपर नीचे परिमेयकरण करना पड़ेगा।
यानी साइन चेंज करके हम लोग परिमेयकरण करते हैं। अगर हम परिमेयकरण करेंगे यहाँ पे तो ये दोनों गुना होगा, तो यानी अगर हम गुना करेंगे तो सत्रह को पहले इस रूट थ्री से, उसके बाद ये टू रूट टू से गुना करेंगे। अगर सत्रह को थ्री से गुना करेंगे तो सत्रह तीन इक्यावन हो जाएगा और माइनस फिर इस सत्रह को दो रूट दो से गुना करेंगे तो सत्रह दूना चौंतीस रूट दो हो जाएगा। अब फिर क्या होगा कि ये बारह को, ये बारह रूट टू को पहले ये तीन से गुना करना पड़ेगा तो बारह दूना सॉरी बारह तिया छत्तीस रूट टू। अब फिर ये बारह रूट टू को माइनस टू रूट टू से गुना करना पड़ेगा तो माइनस हो जाएगा, बारह दूना चौबीस दूना अड़तालीस हो जाएगा। नीचे डिवाइड बाय नीचे a plus b into a minus b आ गया तो यानी a square minus b square हो जाएगा। तो ए स्क्वायर करेंगे तो तीन का स्क्वायर नौ और बी स्क्वायर करेंगे तो दो दूना चार दूना आठ, यानी नौ माइनस आठ गया तो नीचे एक ही होगा, तो एक से कोई मतलब नहीं है, हर में एक रहे तो उससे कोई मतलब नहीं रहता है। फिर यहाँ इक्यावन में से अड़तालीस घटेगा तो तीन बचेगा, यहाँ छत्तीस रूट दो में से अगर चौंतीस रूट टू घटेगा तो टू रूट टू बचेगा, यानी इसका जो सिम सिंपलेस्ट फॉर्म आ जाएगा वो three plus two root two, option number C हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट सवाल आते हैं, वो कौन सी छोटी संख्या है जिसे तेईस सौ इकसठ में घटाया जाए तो शेषफल एक पूर्ण वर्ग बन जाता है। तो सबसे पहले आप क्या कीजिएगा, इस सवाल को हमेशा, ये तो छोटा सवाल दिया है, इसको हम लोग मान चलिए अगर किसी को स्क्वायर रूट पता है तो वो आप इजी वे में निकाल सकते हैं, लेकिन अगर स्क्वायर नहीं पता हो या बड़ा सवाल है तब कैसे बनाएंगे। तो वर्गमूल निकालने हम लोग क्या करते हैं, दाहिने साइड से दो दो का पेड़ लगाते हैं, फिर हम कोई ऐसा संख्या लेंगे जिसको उसी संख्या से गुना करेंगे तो तेईस के अप्रॉक्स में चला जाएगा। अगर हम पाँच लेंगे, पाँच को पाँच से गुना करेंगे तो पच्चीस हो जाएगा, तो हम क्या करेंगे चार लेंगे। अगर हम चार को चार से गुना करेंगे तो ये सोलह हो जाएगा। फिर ये दोनों चार जुट जाता है यहाँ पे और यहाँ पे माइनस होता है, तो यहाँ पे माइनस होगा तो कितना हो जाएगा सात, और ये कट जाएगा छः एक। अब हम कोई ऐसा संख्या लेंगे जो सात सौ इकसठ के अप्रॉक्स में पहुंचा दे, यानी अगर हम नौ लेते हैं तो नौ अट्ठे बहत्तर, नौ नहीं आठ लेंगे। अगर हम आठ लेंगे तो इस अट्ठासी को यहाँ भी आठ लेंगे और यहाँ भी आठ लेंगे। अब इस अट्ठासी को अगर हम आठ से गुना करेंगे तो अट्ठी अट्ठी चौंसठ छः और अट्ठी अट्ठी चौंसठ छः सत्तर, यानी यहाँ पे कितना रिमाइंडर बच गया सात और forty seven, forty seven remainder बच गया। तो जो इसका आंसर आएगा वो हम फोर्टी सेवन अगर हम इसमें से घटा देंगे तो ये एक पूर्ण पूर्ण वर्ग बनने के लिए हमें क्या चाहिए, रिमाइंडर बिल्कुल जीरो बचना चाहिए। जो रिमाइंडर बच गया अगर हम उसको माइनस कर देंगे तो क्या होगा, रिमाइंडर नहीं आएगा, यानी सॉरी फिफ्टी सेवन आएगा, इसको घटाने पर फिफ्टी सेवन आ जाएगा, फिफ्टी सेवन। तो अगर हम फिफ्टी सेवन घटाएंगे तो यह एक पूर्ण वर्ग बन जाएगा, यानी रिमाइंडर नहीं बचना चाहिए। रिमाइंडर फिफ्टी सेवन बचा है तो हम क्या करेंगे, रिमाइंडर को घटा देंगे। अब नेक्स्ट सवाल आते हैं, ए बी मिलकर एक कार्य को छः दिन में कर सकता है, यानी ए प्लस बी किसी कार्य को छः दिन में कर सकता है और बी वो कार्य को आठ दिन में कर सकता है। तो ए स्वतंत्र रूप से उस कार्य को कितने दिन में करता है? तो हम क्या करेंगे, घटा देंगे। अगर मान चलिए कोई व्यक्ति ए प्लस बी अगर एक्स दिन में कर रहा है और ए अगर वाई दिन में कर रहा है तो बी कितना दिन में करेगा, एक्स गुने Y by X minus Y, यानी दोनों क्या करेंगे, घटा देंगे। तो उसी तरह से छः गुने आठ बट्टा आठ में से छः गया दो, तो दो चौका आठ यानी छः चौका चौबीस, यानी जो बी है वो चौबीस दिन में स्वतंत्र रूप से करेगा ए। नेक्स्ट सवाल आते हैं, ए बी की तुलना में आधा कार्य करता है और सी ए बी के तुल द्वारा लिए गए कार्य की तुलना में आधा काम कर पाता है। ए बी सी तीन व्यक्ति हैं, हमें आधा करना है तो हम क्या करते हैं, कोई ऐसा संख्या लेते हैं जैसे ए बी की तुलना में आधा कार्य करता है, यानी बी को अगर हम दो मानेंगे तो ए को एक मानना पड़ेगा, यानी ए एक कार्य करता है और सी ए बी द्वारा लिए गए कार्य की तुलना में आधा करता है। ये दोनों मिलकर कितना कार्य करता है, तीन कार्य करता है, तीन कार्य, तो सी कितना करेगा उसका आधा, यानी आधा आधा करेंगे तो डेढ़ हो जाएगा। तो हम इसीलिए क्या करेंगे, इसको दो एक नहीं मान के बी को चार मानेंगे तो ए उसका आधा काम दो करेगा और सी क्या करेगा, इस दोनों के काम का आधा काम करेगा। तो इस दोनों के काम कितना है, दो चार दो छः, छः का आधा कितना, यानी सी जो है तीन काम करेगा, यानी उसके क्षमता का अनुपात आ गया, ये क्षमता का अनुपात आ गया दो अनुपात चार अनुपात तीन। अब क्या चीज़ बोल रहे हैं, सी अकेला उस कार्य को चालीस दिन में पूरा करता है, यानी सी का क्षमता तीन है, जब तीन क्षमता रहता है तो चालीस दिन, जब एक क्षमता होगा यानी जैसे ही क्षमता कम तो दिन ज़्यादा होगा और ज़्यादा होगा तो हम गुना कर देंगे, तो चालीस तिया एक सौ बीस दिन। जब तीन क्षमता, जब तीन क्षमता तो यानी सी बोला जा रहा है चालीस दिन में कर रहा है, यानी जब तीन क्षमता तो चालीस दिन में कर रहा है, जब एक क्षमता रहेगा तो वो कितना दिन करेगा, चालीस तिया एक सौ बीस, क्योंकि जैसे ही क्षमता कम होगा दिन ज़्यादा लगेगा। जब सभी एक साथ मिल जाएगा, यानी जब सब एक साथ मिल, मिल जाएगा तो कितना क्षमता हो जाएगा, चार दो छः तीन नौ, यानी जब नौ क्षमता रहेगा तो दिन कम लगेगा और जब कम निकालना रहेगा तो क्या करेंगे, भागा दे देंगे। तो तीन से तीन बार में, तीन से चालीस बार में, यानी चालीस बट्टा तीन यानी तेरह पूर्णांक एक बट्टा तीन दिन में काम करेगा, यानी इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। तो हम इसको क्या करेंगे, क्षमता से सवाल बना लेंगे। अगर दिन से बनाएंगे तो थोड़ा लंबा चला जाएगा, लेकिन क्षमता से बनाएंगे तो ईजी वे में बन जाएगा। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। पंद्रह सौ रुपये अंकित मूल्य की बीस परसेंट और दस परसेंट की दो क्रमिक छूट प्राप्त करके खरीदा जाता है। अगर पंद्रह सौ पे हम अगर बीस परसेंट का छूट लिए तो अस्सी परसेंट पड़ा हमको, फिर दस परसेंट का छूट लिए तो नब्बे परसेंट इसका दाम पड़ा, यानी ये डबल जीरो से ये डबल जीरो कैंसिल हो जाएगा, बीस से चार बार में, बीस से ये तीन बार में, सॉरी बीस से ये पाँच बार में और पाँच से ये तीन बार में, तो चार तिया बारह नमा एक सौ आठ यानी दस सौ अस्सी रुपया उसका क्रय मूल्य आ गया। पंद्रह सौ रुपया दाम था और दो दो छूट पे यानी बीस परसेंट और दस परसेंट दो छूट पे खरीदा, इसका मतलब दस सौ अस्सी रुपया खरीदा। बीस रुपया उसकी ढुलाई चार्ज, जो भी ढुलाई चार्ज होगा वो सीपी में ऐड हो जाएगा। तो अगर बीस रुपये ऐड करेंगे तो जो टोटल सीपी होगा, टोटल सीपी वो कितना हो जाएगा, ग्यारह सौ रुपया हो जाएगा। टोटल सीपी अगर ग्यारह सौ हुआ, अगर हमें बीस परसेंट लाभ पे बेच रहे हैं तो जो विक्रय मूल्य होगा एसपी वो कितना हो जाएगा, ग्यारह सौ गुने एक सौ बीस बट्टा सौ। बीस परसेंट लाभ पे बेचे हैं तो एक सौ बीस, एक सौ बीस परसेंट निकालना पड़ेगा, यानी ये डबल जीरो से डबल जीरो कट जाएगा और ग्यारह को बारह से गुना करेंगे तो एक सौ बत्तीस हो जाएगा और एक जीरो और यानी तेरह सौ बीस, यानी इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, चीज़ों का एक जोड़ा पंद्रह परसेंट छूट प्राप्त करके सैंतीस पॉइंट फोर जीरो रुपये में खरीदा जाता है, तो प्रत्येक चीज़ का अंकित मूल्य क्या था। यानी अगर हम अंकित मूल्य एक्स मानेंगे, इस पर पंद्रह परसेंट का छूट दिया तो इसका मतलब पचासी परसेंट में बेचा, और ये बेच कितना में रहा, सैंतीस पॉइंट फोर जीरो रुपये में। ठीक है, अगर हम यहाँ से दशमलव हटाएंगे तो यहाँ डबल जीरो आएगा और ये डबल जीरो से ये डबल जीरो कैंसिल हो जाएगा। सत्रह से काटेंगे तो पाँच बार में, और सत्रह दूना चौंतीस, सत्रह दूना चौंतीस दो सौ बीस बार में, पाँच से काटेंगे तो चौवालीस बार में, यानी जो एक्स का वैल्यू आया वो क्या आ गया, चौवालीस आ गया। लेकिन ये एक जोड़ा का छूट था ना, इसका मतलब दो चीज़ का दाम चौवालीस रुपया आया, यानी दो वस्तु का दाम चौवालीस रुपया आया, क्योंकि जो पंद्रह परसेंट छूट मिला वो जोड़ा पे मिल रहा है, यानी जो भी आंसर आएगा वो जोड़ा में आएगा। तो यहाँ प्रत्येक चीज़ का अंकित मूल्य पूछा है ना, तो अगर दो का दाम चौवालीस रुपया तो एक का दाम चौवालीस बट्टा दो यानी बाईस रुपया, इसका आंसर जो है वो डी हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल आते हैं, पाँच सौ पचास व्यक्तियों के लिए एक सहायता कैंप में खाद्य पदार्थ अट्ठाईस दिनों के लिए था, उस कैंप में डेढ़ सौ अतिरिक्त व्यक्ति आ जाए तो वही खाद्य पदार्थ कितने दिन के लिए पर्याप्त होंगे। तो जो हम लोग एम वन डी वन का यूज करते थे वही हम लोग क्या करेंगे, एम टू डी टू का यूज करेंगे। एम वन डी वन बराबर एम टू डी टू होता है ना, तो उसी चीज़ का यूज करेंगे। पाँच सौ पचास व्यक्ति अगर अट्ठाईस दिन खाता था तो टोटल खाद्य पदार्थ ये हो जाएगा। अगर डेढ़ सौ अतिरिक्त व्यक्ति आया, यानी पहले पाँच सौ था अब डेढ़ सौ अतिरिक्त आया, यानी सात सौ व्यक्ति आ गया, तो मान चलिए अब खाद्य पदार्थ एक्स दिन तक चलेगा। ठीक है, यानी जब पाँच सौ पचास व्यक्ति था तो अट्ठाईस दिन के लिए था तो टोटल खाद्य सामग्री इतना हो जाएगा। जब डेढ़ सौ अतिरिक्त व्यक्ति यानी सात सौ जब व्यक्ति आया तो मान लेते हैं कि वो एक्स दिन तक चलेगा। तो यहाँ पे एक्स का मान निकालना था।
तो यहाँ से अगर हम सात से सौ बार में, सात से चार बार में, और ये चार से पच्चीस बार में, फिर पच्चीस से ये पच्चीस नौ पचास, पच्चीस नौ पचास, यानी एक्स बराबर जो है वो बाईस दिन इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, एक थैले में एक सौ इक्कीस रुपया मूल्य के एक रुपया पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के का अनुपात एक अनुपात दो अनुपात तीन है। तो उसमें प्रत्येक प्रकार के सिक्के की संख्या ज्ञात कीजिए। जैसे अगर सिक्के का जो संख्या का अनुपात दिया गया एक अनुपात दो अनुपात तीन, अगर ऑप्शन में कोई भी ऑप्शन एक अनुपात दो अनुपात तीन आ जाता है तो हम इस सवाल को नहीं बनाएंगे, डायरेक्ट वो आंसर टिक आउट करेंगे। ये देखते तो ये एक अनुपात दो अनुपात तीन नहीं आ रहा है, ये एक अनुपात दो हो जाएगा, पैंतालीस सेकंड पैंतालीस, पैंतालीस नौ नब्बे। लेकिन यहाँ अगर एक सौ पैंतीस रहता तो ये ऑप्शन पॉसिबल था, लेकिन ये एक सौ बत्तीस है तो ये ऑप्शन पॉसिबल नहीं होगा। ये एक अनुपात दो अनुपात तीन में ये ऑप्शन पॉसिबल नहीं होगा। अगर हम चौवालीस से काटें तो ये एक बार में, ये दो बार में, ये तीन बार में, यानी एक अनुपात दो अनुपात तीन ये पॉसिबल है, यानी इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि एक अनुपात दो अनुपात तीन एक ही ऑप्शन डी में मिल रहा है। तो हम इस सवाल को बिना बन, बनाए भी आंसर टिक आउट कर सकते हैं, क्योंकि एक अनुपात दो अनुपात तीन एक ही ऑप्शन में मिल रहा है। नेक्स्ट सवाल आते हैं, अगर ये बनाना रहेगा तब कैसे बनाएंगे। जैसे एक रुपया और पचास पैसा और पच्चीस पैसे, इसके सिक्के का जो अनुपात है वो एक अनुपात दो अनुपात तीन है, ठीक है। यानी अगर एक रुपये का एक सिक्का है तो पचास पैसा का दो सिक्का होगा और पच्चीस पैसा का तीन सिक्का होगा। तो टोटल कितना रुपया हो जाएगा? अगर एक रुपये का एक सिक्का है तो टोटल एक रुपया हो जाएगा। पचास पैसा का दो सिक्का है तो पचास पैसा को दो से गुना करेंगे तो एक रुपया यहाँ हो जाएगा। पच्चीस पैसा का तीन सिक्का है तो इसका मतलब टोटल यहाँ पे पचहत्तर पैसा हो जाएगा। टोटल मिला के हमारे पास कितना रुपया आ गया? एक रुपया यहाँ, एक रुपया यहाँ और पचहत्तर पैसा यहाँ, यानी टू पॉइंट सेवन फाइव रुपया आ गया टोटल रुपया। और इस टोटल टू पॉइंट सेवन फाइव का जो वैल्यू है वो एक सौ इक्कीस रुपया दिया गया है। टोटल कितना है? एक सौ इक्कीस। तो एक का वैल्यू कितना हो जाएगा? एक सौ इक्कीस बट्टा टू पॉइंट सेवन फाइव, यानी अगर हम इसको हटाएंगे तो डबल जीरो ऊपर चला जाएगा, और पच्चीस से काटेंगे तो पच्चीस चौका सौ, और ये पच्चीस से पच्चीस सेकंड पच्चीस और पच्चीस सेकंड पच्चीस ग्यारह बार में, फिर ग्यारह से ये दो, ग्यारह से ग्यारह बार में तो ग्यारह चौका चौवालीस, यानी एक का जो वैल्यू आया वो चौवालीस आ गया। जब एक का वैल्यू चौवालीस तो फिर एक अनुपात दो अनुपात तीन था, तो एक का वैल्यू चौवालीस तो दो, दो का वैल्यू अट्ठासी और तीन का वैल्यू एक सौ बत्तीस, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल आते हैं, एक बगीचे में बारह पेड़ पर नौ सौ चौरासी आम था, यानी टोटल बारह पेड़ पर कितना था? नौ सौ चौरासी आम था। पाँच पेड़ का औसत छब्बीस आम और सात पेड़ पर औसतन अड़तीस आम तोड़ लिया गया। तो यानी पाँच पेड़ पर अगर छब्बीस आम तोड़ें और सात पेड़ पर अड़तीस आम तोड़े, तो यानी इसका मतलब टोटल हम इतना आम तोड़ लिए। अगर हम इतना आम तोड़ लिए तो इसका मतलब कितना हो जाएगा, छः पंचे तीस, छः नौ बारह, पाँच नौ दस तीन तेरह, एक सौ तीस यहाँ पे, और आठ सत्ते छप्पन और सात इक्कीस पाँच छब्बीस, दो सौ छियासठ यहाँ पे, यानी टोटल मिला के तीन सौ छियानवे आम हम तोड़ लिए। जब हम टोटल तीन सौ छियानवे आम तोड़ लिए, नौ सौ चौरासी आम पहले था, तीन सौ छियानवे आम तोड़ लिए, तो शेष कितना बचा, शेष निकालने के लिए घटा देंगे आठ आठ पाँच, पाँच सौ अट्ठासी आम शेष बचा। अब इस पाँच सौ अट्ठासी को अगर हम बारह से डिवाइड करेंगे तो औसत आ जाएगा, शेष का औसत आ जाएगा। औसत प्रत्येक पेड़ पर औसतन कितने आम बचे, तो बारह से डिवाइड करके औसत निकालेंगे, यानी कितना हो जाएगा, बारह चौका अड़तालीस, बारह नौ एक सौ आठ, यानी उनचास। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आते हैं, एक कक्षा की औसत आयु पंद्रह पॉइंट आठ, लड़कों की सोलह पॉइंट फोर और लड़कियों की पंद्रह पॉइंट फोर है, तो लड़के लड़की का अनुपात, ये तो सवाल ईजी है, एलिगेशन के नियम से हम लोग बना लेंगे। बॉय का जो अनुपात है वो सोलह अनुपात फोर है औसत, और गर्ल का जो औसत है वो पंद्रह पॉइंट फोर है, और ये दोनों को मिला के जो औसत है वो कितना है, पंद्रह पॉइंट आठ। तो अब क्या करेंगे, इसमें से अगर हम इसको घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट फोर यहाँ लिखेंगे। फिर ये सोलह पॉइंट फोर में से अगर पंद्रह पॉइंट आठ घटाएंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आठ छः चौदह, यानी जीरो पॉइंट सिक्स हो जाएगा, जीरो पॉइंट सिक्स। तो ये कितना हो जाएगा, दो दूना चार और दो तीन छः, यानी दो अनुपात तीन होगा। तो दो अनुपात तीन किसी भी ऑप्शन में है तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, इसका आंसर दो अनुपात तीन आएगा। नेक्स्ट सवाल, एक व्यक्ति एक वस्तु को पच्चीस परसेंट लाभ पे बेचता है, यानी अगर क्रय मूल्य सीपी अगर सौ रुपया था, अगर सीपी सौ रुपया था तो एसपी कितना हो जाएगा, एक सौ पच्चीस, पच्चीस परसेंट लाभ पे बेचता है। यदि वो वस्तु बीस परसेंट कम कीमत पे खरीदा होता, यानी सीपी हम सौ रुपया माने हैं, अगर बीस परसेंट कम में खरीदा होता तो इसका मतलब अस्सी रुपये में खरीदा होता। अगर अस्सी रुपये में खरीदा होता और दस पॉइंट फाइव रुपये कम में बेचा होता, उसे तीस परसेंट का लाभ होता है। यानी बोला जा रहा है जब अस्सी रुपये में खरीदा होता तो उसको तीस परसेंट का लाभ होता है। इसका मतलब कितना बेचता, अस्सी गुने एक सौ तीस बट्टा सौ, यानी तेरह अट्ठे एक सौ चार रुपये में बेचता। तो कितना कम में बेच रहा है, यानी पहले एक सौ पच्चीस रुपये में बेच रहा था, अब एक सौ चार रुपये में बेच रहा है, तो इसका मतलब इक्कीस रुपया कम में बेच रहे हैं। और इस इक्कीस का जो वैल्यू है दस पॉइंट फाइव जीरो, सवाल में बोला जा रहा है दस पॉइंट फाइव जीरो रुपया कम कीमत पे बेच रहा है, यानी इक्कीस का वैल्यू दस पॉइंट फाइव जीरो, तो एक का वैल्यू कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव, इक्कीस पंच एक सौ पाँच होता है, तो जीरो पॉइंट फाइव एक का वैल्यू हो जाएगा। तो उस वस्तु का लागत मूल्य ज्ञात करें, तो लागत मूल्य हम लोग सौ माने थे, तो सौ का वैल्यू कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट फाइव को अगर हम सौ से गुना करेंगे तो पचास रुपये उसका लागत मूल्य सी पी हो जाएगा।
नेक्स्ट सवाल आते हैं, राहुल के पास 200 आम थे, उसमें से 30 आम 25 परसेंट लाभ पे, 40 आम 20 परसेंट और 60 आम 10 परसेंट और 70 आम 10 परसेंट हानि पर बेचे। तो हम क्या करते हैं, टोटल सीपी भी हम मान लेते हैं कि एक आम एक रुपये में खरीदा गया था, तो अगर 200 आम था तो टोटल सीपी 200 हो जाएगा। अब क्या हुआ कि 30 आम को अगर 25 परसेंट लाभ पे बेचे, अब टोटल हम एसपी निकाल रहे हैं, 30 आम को अगर हम 25 परसेंट लाभ पे बेचे तो यानी एक सौ पच्चीस बट्टा सौ, यानी एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, यानी एक सौ पच्चीस को तीन सौ गुना करेंगे तो सैंतीस पॉइंट फाइव ये आ जाएगा, यानी यहाँ पे टोटल बिक्री मूल्य सैंतीस पॉइंट फाइव आ जाएगा। चालीस आम को बीस परसेंट लाभ पे बेचा तो यानी चालीस गुना एक सौ बीस बट्टा सौ, यानी अड़तालीस रुपये यहाँ पे हो जाएगा, ये डबल जीरो कैंसिल होगा तो अड़तालीस रुपये यहाँ पे बिक्री मूल्य हो जाएगा। साठ आम को दस परसेंट लाभ पे बेचा तो यानी एक सौ दस बट्टा सौ, यानी टोटल छियासठ रुपये यहाँ आ जाएगा। और सत्तर आम को दस परसेंट हानि पर बेचा यानी सत्तर गुने नब्बे बट्टा सौ, क्योंकि हानि पे बेचा है तो नब्बे बट्टा सौ, यानी नौ सत्ते तिरसठ। जो टोटल बिक्रय मूल्य आएगा वो कितना आ जाएगा, सबको जोड़ेंगे तो पॉइंट फाइव तो रहेगा ही, आठ सात पंद्रह छः इक्कीस तीन चौबीस दो तीन दो पाँच चार नौ छः पंद्रह छः इक्कीस, यानी दो सौ चौदह पॉइंट फाइव रुपया टोटल विक्रय मूल्य आ गया। यानी टोटल क्रय मूल्य मेरे पास दो सौ था, टोटल विक्रय मूल्य दो सौ चौदह पॉइंट फाइव जीरो। तो इस स्थिति में क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है कितना का, चौदह पॉइंट फाइव जीरो का, कितना पे, दो सौ पे गुना सौ, यानी ये डबल जीरो से डबल जीरो कट गया, यानी ये सेवन पॉइंट टू फाइव रुपया, seven point two five percent क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, लाभ हो रहा है। तो जो इसका आंसर होगा option number C seven point two five, यानी सात पूर्णांक एक बट्टा चार परसेंट लाभ। नेक्स्ट आते हैं, किसी संख्या के तेरह परसेंट और पाँच परसेंट से सोलह ज़्यादा है, परसेंटेज में कितना ज़्यादा है, तेरह परसेंट, पाँच परसेंट से आठ परसेंट, ये आठ परसेंट का वैल्यू कितना दिया गया सोलह, एक परसेंट का वैल्यू दो, तो हंड्रेड परसेंट का वैल्यू दो सौ, यानी इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, ए के वेतन बी के वेतन से सौ बट्टा तीन परसेंट कम है। सबसे पहले सौ बट्टा तीन परसेंट को फ्रैक्शन में तोड़ लेते हैं, यानी सौ बट्टा तीन परसेंट को क्या लिख सकते हैं, एक सौ सौ बट्टा तीन परसेंट, और ये परसेंट को हटाएंगे तो नीचे डबल जीरो आ जाएगा, यानी एक बट्टा तीन। इसका मतलब हम कह सकते हैं ए का वेतन बी के वेतन से एक बट्टा तीन कम है। तो अगर हम बी का वेतन तीन मानेंगे तो ए का वेतन इससे एक कम है, एक बट्टा तीन का मतलब तीन में से एक कम है, अगर ये एक कम है तो इसका वेतन दो हो जाएगा, इसके वेतन का अनुपात आ गया दो अनुपात तीन। अब क्या चीज़ बोला, बी के वेतन ए के वेतन से कितना प्रतिशत ज़्यादा है, यानी बी का वेतन ए के वेतन से कितना ज़्यादा है, एक ज़्यादा है, कितना में, दो में गुने सौ, यानी फिफ्टी परसेंट ज़्यादा है, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आते हैं, एक विमान 240 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से पाँच घंटे में कुछ दूरी तय करती है। जो दूरी तय करती है वो डिस्टेंस निकाल लें। डिस्टेंस बराबर क्या होता है, टाइम गुना स्पीड, यानी स्पीड 240 और टाइम 5, ये डिस्टेंस आ गया। अब बोला इसी डिस्टेंस को यानी उसी दूरी को पाँच बट्टा तीन घंटा में, यानी टाइम जब पाँच बट्टा तीन घंटा होगा तब उसका स्पीड क्या होगा। तो स्पीड बराबर क्या होता है, डिस्टेंस बाय टाइम। डिस्टेंस 240 गुने पाँच था और टाइम कितना था पाँच बट्टा तीन, और ये तीन कट के ऊपर चला जाएगा, पाँच से पाँच कट जाएगा, तीन चौबीस तिया बहत्तर, यानी सात सौ बीस किलोमीटर प्रति घंटा उसका चाल होना चाहिए, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट सवाल आते हैं, पच्चीस हज़ार रुपये की चक्रवृद्धि ब्याज पर पहले वर्ष के लिए तीन परसेंट, दूसरे वर्ष के लिए चार परसेंट और तीसरे वर्ष के लिए पाँच परसेंट दरों पर दिए गए, तो तीन वर्ष के बाद उसे कुल कितना रकम दिया गया। देखिए ये सवाल में मेन कुछ नहीं, इस सवाल में मेन कैलकुलेशन है। ऐसा नहीं है कि सवाल आपको नहीं आता होगा, सवाल तो बना ही लीजिएगा, लेकिन कैलकुलेशन यहाँ पे मेन है। तो चक्रवृद्धि ब्याज में अमाउंट बराबर क्या होता है, P into one plus R by hundred के पावर टी। अगर मान चलिए समय तीन साल के लिए है, तीन साल के लिए, तो इसको लिखते हैं ना P into one plus R by hundred power तीन। अगर हम इसको अलग अलग तोड़ें तो लिख सकते हो one plus R by hundred hundred into one plus R by hundred into one plus R by hundred, ठीक है। तो जब दर सेम रहता है तो हम क्या करते हैं, यही क्यूब हो जाता है, यानी इस तीनों के बदले में हम क्या करते हैं, जैसे एक्स गुने एक्स गुने एक्स बराबर क्या होता है, एक्स क्यूब। कब, जब दर तीनों जगह सेम रहता है। अगर एक्स गुने वाई गुने जेड रहेगा तो हम लोग एक्स क्यूब करेंगे, नहीं कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, जब दर रहेगा तब तो ठीक है क्यूब कर देंगे, लेकिन जब दर अलग अलग हो तो वन प्लस आर वन बटा सौ, वन प्लस are to बटा सौ, वन प्लस आर थ्री बटा सौ, ठीक है। तो यहाँ पे तीन अलग अलग है, तो यहाँ से अमाउंट निकालने के लिए क्या करेंगे, पच्चीस हज़ार गुने वन प्लस आर वन, पहला बार दर तीन परसेंट है तो यानी एक प्लस तीन बटा सौ यानी एक सौ तीन बटा सौ। दूसरा बार चार परसेंट दर है तो एक सौ चार बटा सौ, और तीसरा बार पाँच परसेंट दर है तो एक सौ पाँच बटा सौ। अगर हम इसको कैलकुलेशन करेंगे तो मिनिमम तीन से चार मिनट लग जाएगा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एलिमिनेशन में इसको ऑप्शन से एलिमिनेट कर देंगे। देखिए जैसे 105 का अगर हम बात करें तो ये तीन का मल्टीपल है, तीन गुने पाँच एक छः तीन का मल्टीपल है। तो हम क्या करते हैं, तीन का मल्टीपल ऑप्शन में खोज लेते हैं। तो तीन का मल्टीपल अगर हम देखें तो एक ऑप्शन नंबर ए भी तीन का मल्टीपल हो रहा है, और आठ दो दस, एक ग्यारह, एक बारह, तीन का मल्टीपल हो रहा है, आठ दो दस, एक ग्यारह, दो तेरह, ये तीन का मल्टीपल नहीं हो रहा, ऑप्शन नंबर सी खत्म। आठ दो दस, एक ग्यारह, एक बारह, सात उन्नीस, ये भी तीन का मल्टीपल नहीं हो रहा, ये भी ऑप्शन खत्म। तो जो तीन का मल्टीपल आया मेरे पास एक ही ऑप्शन, दो ऑप्शन आ गए, एक ए और दूसरा बी। अब हम क्या करेंगे, हम लोग डिजिटल सम का यूज करेंगे, जो जो हम लोग नंबर सिस्टम में पढ़ चुके हैं वो है डिजिटल सम का यूज करेंगे। यहाँ पे डिजिटल सम कितना हो रहा है, पाँच दो सात, यहाँ पे डिजिटल सम तीन एक चार, यहाँ पे डिजिटल सम चार एक पाँच और यहाँ पे डिजिटल सम पाँच एक छः। अब डिजिटल सम निकालते हैं तो पाँच चौका बीस, यानी यहाँ पे डिजिटल सम दो हो जाएगा, छः दूना बारह, यहाँ पे डिजिटल सम दो एक तीन हो जाएगा, डिजिटल सम तीन, और सात या इक्कीस, यानी यहाँ पे डिजिटल सम कितना आ गया, दो एक तीन हो गया। तो टोटल डिजिटल सम मेरे पास तीन आया। एक्चुअली इस दो, इस दोनों में डिजिट सेम ही है, इस दोनों में डिजिट सेम ही है, तो इसीलिए हम यहाँ पे डिजिटल सम का यूज नहीं करेंगे। जब डिजिट सेम हो तो डिजिटल सम का डिजिटल सम का यूज नहीं करना चाहिए। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा छोटा काट के उसके बाद यूनिट प्लेस देख लेंगे। तो ये तीन जीरो हम काट देते हैं, दो और एक तीन जीरो, फिर पच्चीस से ये चार बार में काट देते हैं, फिर ये चार से चार दूना आठ, चार छः के चौबीस, छब्बीस बार में काट देते हैं, फिर दो से तेरह बार में और दो से पाँच बार में, पाँच से फिर ये इक्कीस बार में। यहाँ पे मेरे पास कितना आ गया, एक सौ तीन गुने तेरह गुने इक्कीस। अगर हम यूनिट प्लेस पे देखें तो तीन तिया नौ और नौ एक नौ, यानी यूनिट प्लेस पे मेरे पास क्या आ रहा है, नौ आ रहा है, और यूनिट प्लेस पर एक ही ऑप्शन में ए में नौ दिया गया है। ये दोनों ऑप्शन तो पहले ख़त्म हो गया था, तो एक ही ऑप्शन में नौ दिया गया यूनिट प्लेस पे, तो जिसका आंसर होगा वो नौ हो जाएगा। तो एक्चुअली हमें डिजिटल सम का यूज इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि ये दोनों जो इस दोनों में जो डिजिट है वो दोनों सेम ही है, इसीलिए डिजिटल सम का यूज नहीं करेंगे। नेक्स्ट सवाल आते हैं, यदि किसी वृत्त के व्यास में हंड्रेड परसेंट की वृद्धि करें तो उसके क्षेत्रफल में कितना वृद्धि होगा। अगर किसी वृत्त के त्रिज्या में, अगर त्रिज्या में ए परसेंट का वृद्धि होता है तो क्षेत्रफल में कितना परसेंट वृद्धि होता है, A plus A plus A गुने ए बट्टा सौ। तो अगर हम इसमें सौ परसेंट का वृद्धि करें त्रिज्या यानी व्यास में अगर हम सौ परसेंट की वृद्धि करेंगे तो त्रिज्या में भी उतना ही वृद्धि होता है। तो सौ प्लस सौ प्लस सौ गुने सौ बट्टा सौ, ये सौ से सौ कट गया, एक सौ, दो सौ और ये तीन सौ, यानी टोटल तीन सौ परसेंट का वृद्धि हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट सवाल, एक समद्विबाहु त्रिभुज का परिमाप अठारह दिया गया है, उसके पार्श्व भुजा और आधार का अनुपात सात अनुपात चार है। जैसे एक समद्विबाहु त्रिभुज है, ये समद्विबाहु त्रिभुज हो गया जिसमें दो भुजा बराबर होते हैं, ये दोनों भुजा को बराबर कर देते हैं। इसके पार्श्व भुजा और आधार का अनुपात, आधार चार है और पार्श्व जो भुजा है ये सात और सात है, ठीक है, और परिमाप भी अठारह हो रहा है, सात सात चौदह चार अठारह। तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा? पहला तरीका ये होगा आपका कि हीरोन के सूत्र से हम लोग इसका निकाल सकते हैं। हीरोन के सूत्र से इसका क्षेत्रफल निकाल सकते हैं, जो सबको पता ही होगा। अब दूसरा तरीका ये होगा, जब भी समद्विबाहु त्रिभुज का बात आए तो हम क्या करेंगे, एक लंब डाल देंगे। अगर हम ये लंब डालेंगे तो इस लंब क्या करेगा, ये लंब इस आधार को दो बराबर भागों में बांट देगा, यानी ये चार था तो ये दो और ये दो हो जाएगा। समद्विबाहु त्रिभुज में जो लंब होता है वो आधार को दो बराबर भागों में बांट देता है। अब ये एक समकोण त्रिभुज हो गया, ये ब्लू वाला, ये एक समकोण त्रिभुज हो गया। समकोण त्रिभुज में अगर हमें लंब निकालना रहेगा तो क्या निकालते हैं, अंदर रूट कर्ण का स्क्वायर यानी सात चौक सात सत्ते उनचास, अब माइनस चार यानी अंदर रूट कितना हो जाएगा पैंतालीस, यानी पैंतालीस को क्या लिख सकते हैं, नौ पाँच पैंतालीस यानी तीन रूट पाँच, यानी हमें लंब पता चल गया तीन रूट पाँच है। जब हमें लंब पता चल गया तीन रूट पाँच है तो अब हम लोग किसी भी त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। यानी त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बट्टा दो गुने आधार गुने ऊंचाई, ऊंचाई लंब को ही बोला जाता है, ठीक है। तो एक बट्टा दो, आधार कितना है मेरे पास टोटल, टोटल आधार मेरे पास चार है, और ऊंचाई कितना निकल गया, ये वाला ऊंचाई तीन रूट पाँच, यानी चार गुने तीन रूट पाँच, यानी दो से दो बार में कट जाएगा, तीन ना छः रूट पाँच, यानी ये पाँच था। इसका जो आंसर होगा वो छः रूट पाँच, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तो समद्विबाहु त्रिभुज का जब भी बात आए तो हम लोग क्या करेंगे, हीरोन के सूत्र से नहीं निकाल के उस पर हम एक लंब डालेंगे। लंब डालेंगे तो ये इसको दो बराबर भागों में बांट देगा। दो बराबर भागों में बांटने के बाद हम लोग ये लंब का लंबाई निकाल लेंगे। जैसे ही लंब का लंबाई आएगा तो हम त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बट्टा दो गुने आधार गुने ऊंचाई, इस फार्मूला से इस समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लेंगे। अब नेक्स्ट सवाल आते हैं। एक आयताकार समषष्ठ फलक के तीन निकटवर्ती फलकों का जो क्षेत्रफल है बारह, पंद्रह और बीस सेंटीमीटर, उस समांतर षष्ठ फलक का आयतन ज्ञात करें। सबसे पहले एक समांतर षष्ठ फलक देखते हैं। ये एक समांतर फलक है जिसमें लंबाई ये रहा, ये लंबाई हो गया और ये चौड़ाई हो गया और ये ऊपर वाला भाग जो है ये ऊंचाई हो जाएगा, ठीक है। इसका तीन फलक होगा। तीन फलक कौन कौन, एक एक अगर हम नीचे से लें जिसमें लंबाई भी शामिल होगा और चौड़ाई भी शामिल होगा, ये नीचे वाला फलक, यानी नीचे वाला फलक का क्षेत्रफल लंबाई गुने चौड़ाई कितना दिया गया है, बारह सेंटीमीटर। एक फलक अपने बाएं तरफ वाला लें, ये रेड कलर वाला, अगर एक फलक ले बाएं तरफ वाला, जिसमें क्या क्या शामिल होगा, ये क्या क्या शामिल होगा, ये ऊंचाई और ये चौड़ाई भी शामिल होगा, यानी बी गुने एस शामिल होगा। और ये कितना दिया गया है, पंद्रह सेंटीमीटर। एक में लंबाई चौड़ाई शामिल होगा, एक में चौड़ाई और ऊंचाई शामिल होगा, और एक में ऊंचाई और लंबाई शामिल होगा। और उसका जो क्षेत्रफल दिया गया वो कितना दिया गया है, बीस सेंटीमीटर दिया गया है। तीन फलक होगा जि, जिसमें से निकटवर्ती फलकों का जो क्षेत्रफल है वो बारह सेंटीमीटर, पंद्रह सेंटीमीटर और बीस सेंटीमीटर दिया गया है। यानी निकटवर्ती फलक में एक में लंबाई चौड़ाई होगा, इसका क्षेत्रफल बारह दिया गया है, एक में चौड़ाई ऊंचाई होगा जिसका क्षेत्रफल पंद्रह दिया गया है, एक में ऊंचाई लंबाई होगा जिसका क्षेत्रफल बीस दिया गया है। तो हमें इसका आयतन निकालना है, तो ये हम घनाभ, इसको एक तरफ से घनाभ बोल सकते हैं, यानी घनाभ का जो आयतन होता है वो क्या होता है, लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई, यानी एल बी एच। ठीक है, तो अगर हम क्या करेंगे, इस तीनों समीकरण को गुना करेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा, L square B square H square बराबर बारह गुने पंद्रह गुने बीस करेंगे तो क्या हो जाएगा, बारह पंद्रह एक सौ अस्सी या बीस तीन सौ साठ, यानी छत्तीस सौ आ जाएगा L square B square H square. अब ये स्क्वायर को अगर हम उधर ले आएंगे तो क्या होगा, एल बी एच बराबर अंदर रूट छत्तीस सौ, यानी छत्तीस सौ किसका वर्गमूल है, साठ का, यानी इसका जो क्षेत्र आयतन होगा वो साठ सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा, सात सेंटीमीटर क्यूब होगा। तो आज का सेशन ये समाप्त होता है। जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। Thank you, bye bye.